चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वा सारंग ने कॉंग्रेस पार्टी को आड़े हातों लेते हुए कहा कि कॉंग्रेस नाटक नोटंकी करने में माहिर है जनता को सिर्फ गुम रहा कर अपनी राजनेतिक रोटिया सेखती है मंत्री विश्व सारंग ने कहा कॉंग्रेस ने अपने गुर्रों को कमाई कराने के लिए मध्ध पुदेश की जनता की जेब में डाका डाला कोरोना के आखडों पर सारंग ने कहा हमारी सरकार पारदर्शी सरकार है हमने किसी भी तरहा के आकड़ों को नहीं चुपाया है पावलिक डोमेन में सब कुछ रखा है हमने हर जानकारी को जनता से साजा किया है हम किसी भी जानकारी को नहीं चुपाते हैं चाहें विरान साफा में जानकारी रखने की बात हो ताकि अधिक से अधिक लोग vaccination करा सकें Congress नहीं विधान सवा हो या लोग सभा सिर्फ हंगामा करके सदन चलने नहीं देना चाहती है हम तो चला रहे थे पर Congress के हंगामे के चलते विधान सवा नहीं चली दिखे सीधी बात है हमारी सरकार पारदर्शिता पर चलती है हमने पब्लिक डोमेन में किसी भी जानकारी को नहीं चुपाया है हमारी सरकार यह सुनिशित करती है कि हम पूरी तरह जानकारी जनता के सामने प्रस्तुत करें हमारी सरकार चाहिए विधान सभा में जानकारी देने की बात हो या किसी और मंच पर किसी भी मुद्दे की जानकारी देने की बात हो, उसमें कहीं कोई लाग लपेट नहीं करती, उसको छुपाने का प्रयास नहीं करती, हमने हर समय करोना का मामला रहा हो या बाकी कोई मामला रहा हो, जनता के बीच में जो सत्य है उसी को बताया है, बच्चे जिनके सर से मा और माता पिता का साया करोना के समय उड़ गया, उनको पेंशन देने की योजना हमने शुरू किया और उस पर बहुत सारे बच्चों को वो मिलना शुरू हो गई, अनुकंपन युक्ति हमने दे दिये, बाकी जो योजना है उसकी पूरी प्रक्रिया चल रही है, तो हमने तो जो कहा है वो हम करेंगे, ये भारती जनता पार्टी की सरकार है, जो कहती है, वही करती है, नाटक नोटन की करना ये कॉंग्रेस की आदत है, मैं पहले से कहता आया हूं कि कॉंग्रेस केवल अपनी राजनितिक रोटी सेखने के लिए जनता को गुम कर लगाएं है उसका जनता के हित में ही उसको खर्च भी किया कि कमल नाथ जी की सरकार ने अपने आश आराम अपने लिए हवाईजाज खरीदने और अपने बंगलों की साथ सजावट के लिए अपने गुर्गों को कमाई कराने के लिए मद्धिपदेश की जनता के जेब में डाका डाला वो ये कहते आए कि खजाना खाली है परन्तु मुख्यमंत्री निवास पर कमलनाथ के निवास पर करोड़ों रुपे जब खर्च हुआ तो खजाना खाली नहीं था हमारी सरकार तो हर समय जनता के हित और कल्यान की बात करती है संगीत की स्वर लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ ता जोपड़ी से महलों ता ठेलों से मेलों ता पकदंडियों से सडकों ता गाउं से शेहरों ता व्यापार से उद्योगों ता राज़्डीती से कूटनीती ता दखन न्यूज आपके हद ता आप देख रहे हैं तखन न्यूज